नमस्कार दोस्तों मैं हूर अतुल और यह है फायरबोल्ट की एक smartwatch दोस्तों अगर आप अपने फायरबोल्ट के smartwatch की warranty को एक्टिवेट करना चाहते हो तो आपको बताने वाला हो कि किस तरीके से आपको warranty को एक्टिवेट करना है और माने हो फीचर में कुछ भी प्रॉबलम आती है आपके watch में तो आपको किस तरीके से उस warranty को claim करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा सबसे फ़ले जानते है कि आपको किस तरीके से अपने Fireball स्मार्टोज की warranty को activate करना है तो आपको बताऊगा box में आपको मिलते हैं की सारे cards उसमें एक होता है ब्लाक कलर का एक कार्ड इसमें लिखा होता है रिजिस्टर फोर वारंटी और इसमें नीचे लिखा होता है एक वेब एड्रेस जिसमें लिखा है bolt.com slash warranty तो यह जो है यह वेब एड्रेस से जिसके जरी आप अपनी वारंटी को एक्टिवेट कर सकते हो तो आपको इसी वेब एड्रेस पर जाना है तो Chrome ब्राउजर को ओपन करिए किसी भी ब्राउजर में आप ओपन कर सकते हो आपको टाइप करना है boltt.com slash warranty ठीक है और आपको फिर इससे टाप करना है तो यह है इनका वारंटी फोर्म यहाँ पर लिखा है और अब आपको सबसे पहले अपना नेम एंटर करना है तो मैं यहाँ पर जो तीन चीज़े है एंटर कर देता हूँ नेम, आपका email id और mobile number दोस्तो मैंने name, email id और mobile number को एंटर कर दिया है अब आपको चूज़ करना है channel of purchase मतलब आपने कहां से इस smartwatch को खरीदा है तो आपको मिलेंगे option Amazon, Flipkart, Mintra and others अगर आपने Amazon से किया है तो हम करेंगे Amazon फिर आगे है choose the product मतलब आपको कौन से product की या smartwatch की warranty को activate करना है तो आपको इस पर tap करना है आपका जो भी smartwatch का model होगा उसे search करना है जैसे यह है firebolt ninja calling तो मैं यहाँ पर दिखूंगा firebolt ninja calling यही है firebolt ninja calling मैं इस पर selection करूंगा यह select हो चुका है इसके आगे है आपको अगर यह 3 offers चाहिए तो आपको yes करना है चाहिए offers किसको नहीं चाहिए लेकिन offer में क्या क्या है तो offer में आपको मिलेगा 3 मैने की extended warranty exciting gift voucher भी मिलेंगे और अगली purchase अगर आप करते हो firebolt का कोई भी product अगर आप purchase करते हो तो उस पे भी आपको cashback मिलेगा तो अगर आपको यह सारी चीजे या offers चाहिए तो आपको यहाँ पर करना है yes ac करेंगे हम और फिर आगे है order ID तो flip card या Amazon से आपको check करना है कि order ID कौनसी है और उस order ID को आपको यहाँ पर flip करना है अब आगे है date of purchase मदब आपने जो smart watch है कौनसी तारिक को purchase की थी या कौनसे तारिक को आपने order किया था तो जो order date है आपको इसे flip करना है तो माल लो मैंने 23 तारिक को किया था 23 23 फेबरुआरी को तो मैं करूंगा 23 फेबरुआरी year भी change कर सकते हो और यहाँ से आप month भी change कर सकते हो इस तरीक से तो मुझे तो करना है 23 फेबरुआरी तो मैंने कर लिया है 23 फेबरुआरी और करूंगा set दोस्तों फिर आगे है रिउ को attach करने का यह option अगर आपने flip card या Amazon पे इस smart watch का review दिया होगा जो भी आप smart watch उस कर रहे हो उसका review अगर आपने दिया होगा तो आपको उस review का screenshot capture करना है और उस screenshot को आपको यहाँ पे attach करना है add file में लेकिन यह जरूरी नहीं है अगर आपने review दिया होगा तो आप screenshot capture करिए और यहाँ पे add करिए अगर आपने नहीं दिया review तो कोई problem नहीं है आप बिना review दिये भी इस warranty को activate कर सकते हो तो मैंने सारी जो detail है फिलप कर दिये हाला कि मुझे review को attach नहीं करना है तो मैं बिना review के भी जो warranty है उसे activate कर सकता हूँ तो मुझे करना है submit submit करने के बाद आपको मिलेगा एक message जिसमें लिखा होगा your response has been recorded मतलब जो आपकी warranty है activate हो चुकी है दोस्तों मालो अब आपके smartwatch में कोई issue आता है ठीक है अब आपको warranty को कैसे claim करना है तो आपको बता होगा firewall का कोई भी service center नहीं है जहाँ पे visit करके आप जो अपनी smartwatch है उसे repair या replace कर सको आपको सब कुछ करना बढ़ता है email और phone से तो आपको कैसे करना है आपको मिलेगा एक number यहाँ पे 022 से start हुआ है इस number पे आपको call करके आपकी जो issue है वो बतानी है या फिर इस email ID पे आपको उन्हें email करना है और आपका जो भी issue है आप जो भी issue face करें हो आपके smartwatch के साथ जो भी हुआ है आपको जो पूरी जानकार यह वो आपको share करने है email पे या फिर उस phone number पे उस call पे इतना करने के बाद आपकी request को note किया जाएगा इसके बाद आपको आपका जो address है वो share करना पड़ेगा आपका contact number और अब उस address पे courier partner आएगा उनका जो courier partner रोता है वो आएगा जो smartwatch है आपकी उसे pick करेगा collect करेगा और लेके जाएगा fireball के service center और उसके बाद आपकी watch वहाँ पे repair होगी या replace होगी और एक बार आपकी smartwatch repair हो जाएगी तो आपको email से या फिर SMS से notify किया जाएगा कि आपकी जो watch है repair हो चुकी है अब आपको मिलेगी इतने दिन के अंदर आपके address पे और आपको tracking number भी दिया जाएगा ताकि आप track कर सको कि कुन सा courier कितने दिन में लाप आएगा आपके address पे और फिर कुछ दिनों के बाद आपके pin code के हिसाब से जो आपकी watch होगी वापस आपको मिल जाएगी इस तरीके से जो पूरी process है वो चलती है क्योंकि इसमें कोई भी service center होता नहीं तो आपको pick and drop service ही मिलती है तो आप इस तरीके से जो warranty है उसे claim कर सकते हो इतना करने में करीबन 20-30 दिन लग जाते हैं लेकिन अगर आप यहाँ पे warranty को activate करते हो इस तरीके से तो आपको कम time भी लग सकता इसलिए अच्छा रहेगा कि आप इस तरीके से पहले से ही warranty को activate कर लो इस तरीके से आप अपने fireball के किसी भी smartwatch की warranty को activate कर सकते हो और कोई भी अगर issue आता है आपके smartwatch में तो जैसे मैंने आपको बताया वैसे आपको claim करना है दोस्तो तो यह था इस वीडियो में अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो आप मुझे Instagram पे या पिर Twitter पे भी message कर सकते हो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तो